सब्सक्राइब करें Tech Bros चैनल को और बैल आइकॉन दबाए हमारे लेटेस वीडियो के लिए सब्सक्राइब करने के बाद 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 सब्सक् इसाखत अगर आप चाहे तो आप इसके अंदर kita में आपकी custom list जणनरेट कर सकते हैं,ः या आपके आपको selected numbers के calls record करने ही तो आप वो selected numbers को ही recording enabling and enable कर सकते हे और अगर आप चाहे तो आप यहाँ से notifications को भी enable कर सकते हैं, तो जब जब आपके calls record होंगे आपको notification मिल जाएगा अब ही मैं फिलाल में इसे on numbers पे select कर लेता हूँ अभी दोस्तो हम यहां से back आ जाएंगे देखे दोस्तो अभी हमारे phone के अंदर call recording हमने enable कर दी है अभी दोस्तो अभ हम एक call record करके देखेंगे देखे दोस्तो मैं अभी एक number dial कर रहा हूँ देखे दोस्तो अभी email जा रही है अभी मैं यह मेरे दूसरे mobile से call receive करता हूँ तो इसकी recording start हो जाएंगी यह देखे दोस्तो अभी हमारा call record हो रहा है और सामने वालों को पता भी नहीं चलता है अभी दोस्तो मैं इस call को cut कर देता हूँ अभी देखे दोस्तो हमने इस call को save कर लिया है यह automatically आपके phone में save हो जाता है अभी हम यह देखेंगे कि हमारे सारे calls save कहा होते है तिसके लिए आपको यह tools option को open करना है tools option में यह देखे दोस्तो यह जो recorder है आपको इसे open करना है इसे open करने के बाद में यह देखे दोस्तो यहाँ पे जो recordings है आपको इसे open करना है यहाँ पे यह देखिए दोस्तो recorded calls आप जैसे यहाँ पे इसे open करते हैं यह देखे दोस्तो यहाँ पे आपको आपके जितने भी phones record हो चुके है वो आपको यहाँ पर आपके बतला देगा दोस्तो ये call recorder आप Redmi के सभी मुबाइल्स के अंदर enable कर सकते हैं जैसे के Redmi Note 4 Redmi 5A, Redmi Y1, Lite, Y1 ये सभी मुबाइल्स के अंदर आप ये setting enable कर सकते हैं और बिना किसी application के आसानी से phone calls record कर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो को like और share कीजिए अगर आपके कोई सवाल है तो comment कीजिए और ऐसे helpful वीडियो के लिए please हमारे चैनल को subscribe कीजिए thanks for watching